तो हमारे पार्लेमेंट के अंदर 43% पॉलिटीशन ऐसे हैं जिनके उपर क्रिमनल चार्जेश हैं और उसमें से 29% ऐसे हैं जिनके उपर मडर, रेप, फिरोथी ये सारे चार्जेश हैं और ऐसा नहीं है कि खाली MPs ही हैं, हमारे MLA भी इसमें पीछे नहीं है अगर मैं 2015 Delhi election की बात करूँ, तो उसमें 70 में से 43 नेता ऐसे जीत के आये थे, जिनके उपर क्रिमनल चार्जेश थे और अगर करन्ट की बात करें, तो 37 MLA ऐसे हैं जिनके उपर क्रिमनल चार्जेश हैं और यह ऐसा नहीं है कि किसी ने आरोप लगा दिया या F.I.R. है, यह वो चार्जेश हैं जिस सुप्रीम कोर्ट के अंदर फ्रेम हो चुके हैं मतलब पुलिस गई है, वहाँ पे उसको evidence confirm हुए, eyewitnesses मिले हैं, यह वो चार्जेश हैं यह problem तो बहुत ही छोटी सी है, कि parties क्रिमिनल्स को ticket ना दे और लोग क्रिमिनल्स को vote ना दे लेकिन इस छोटी सी problem के लिए 1999 से लड़ाई चल रही है और अभी तक इसका solution नहीं हुआ 1999 में Association for Democratic Reform, जैसे ADR नाम से ज़्यादा जानते हैं लोग इन्हों ने जो भी क्रिमिनल्स है पॉलिटिक्स में इनके लिए एक P.I.L. डाली डेली हाई कोट में और डेली हाई कोट ने उसको accept भी कर लिए जब डेली हाई कोट ने यह P.I.L. accept की थी तो यह चीज वहीं खतम हो गई थी यह जो नेता जीने हम जिता के लाते हैं न यह सब लोगों ने मिलके उस P.I.L. के अगेंस में सुप्रीम कोट में अपील कर दी जब सुप्रीम कोट से भी इनकी अपील खारिज हो गई तो हमें वो देखने को मिला जो हमने कभी नहीं देखा था यह सारी पार्टियां एक हो गई जब हमारे देख की सिक्यूरिटी की बात आती है उरी अटैक हो गया बाला कोट हो गया या हमले वाली सिचुएशन मनती है तब भी यह पार्टियां एक नहीं हो गई थी लेकिन इस चीज़ के लिए यह सारी पार्टियां एक हो गई थी और के लिए उसको दिक्कत आजाएगी. लाखों कह दी ऐसे हैं जिन पर भी जज्जमेंट नहीं आया, जो अंडर ट्रायल हैं, उनको जेल में डाल रखा है. तो ये सारी चीज़ें जो applicable होती हैं, सिर्फ politicians के लिए होती हैं, बाकी किसी के लिए नहीं. इतने बड़े सांसरती छेत हो बन जाता है. पार्टी के लिए funding इखटी करनी हो, self-financing, black money, campaigning के लिए finance इखटा करना हो, हर एक चीज़ में माहिर होते हैं. इसलिए political parties की ये पहली पसंद बन जाता है. पहले लोग इतनी demand में नहीं थे. पहले वही भीड इखटी करना, boot capturing, इनी सब चीज़ों तक ये लो के लिए भी आपको जुगार की जरूत होती है. लेकिन वहीं अगर आप अपनी कास्ट वाले नेता के पास जाओगे, तो आपका काम हो जाएगा. थोड़ा बहुत आपका हिसाब किताब देखेगा, आपका काम कर देगा. तो ये जो system कमजोर है, ये मजबूर करता है लोगो को इन लोगों को वोट देने के लिए. और ये लोग पूरा ध्यान रखते हैं कि इस system कभी strong ना हूँ. अगर तुम closely observe करो, तो हर नेता यही तो सम्झाने की कोशिश कर रहा है, कि system सारा खराब है, system में यह यह कमिया है, और मैं तुम्हें इस system से बचा लूँगा. और system काम नहीं कर पा रहा है, वो काम तुम करने लगो, लोग तुम्हें वोट देने लगेंगे. इन केस अगर कोई ज़्यादा होशियार बन रहा है, या लोगों में ज़्यादा समझ आ गई है, तो एक छोटा सा दंगा करा दो, लोगों की मजबूरी बन जाएगा तुम्हें करना है, Center for Media Studies, CMS, इसके इसाब से, लास्ट लोग सभा जो 2019 का था, उसमें 50,000 करोड से भी ज़्यादा पैसा involved था, पूरे वर्ड में इंडिया सबसे ज़्यादा पैसा खर्च करता है, एलेक्शन में, USA से भी ज़्यादा, तो लार, तुम्हें क्या लगता है, इतना पैसा ख पैसा खर्च करता है, जिसके आगे पीछे, पूलिस वाले जी हजूरी कर रहे होते हैं, बहुत ही वर्स सीन होता है, हर साल रिपोर्ट्स आती हैं, कि 75% से भी ज़्यादा लोगों को पुलिस पे भरोसा ही नहीं है, इंडिया एक लोटी ऐसी जगा है, जहाँ पे पुलिस को देख के इंसान सेफ फील करने के बजाए डरता है, एक 15 साल के बच्चे तक को पता है कि IPL में सक्टा लगाने के लि और राजसभा की एज 63.5 है, एक दो केस अगर छोड़ दें तो आम आदमी के लिए पॉलिटिक्स में गुसने का रास्ता नहीं है, अगर आप गूगल पर सर्च करोगा ना, टॉप 10 यंग पॉलिटीशन तो एक भी नाम उसमें ऐसा नहीं होगा, जिसका कोई फैमिली से कम पॉलिटीशन ने अपने बच्चों को आर्मी में भेजा है, वहाँ नहीं भेजते ही लोग, हम लोग इनसे मैनिफेस्टों में डिमांड ही कहां करते हैं, हम तो बस रिलीजियस मुद्य देखते हैं मैनिफेस्टों में और खुछ हो जाते हैं, इंडिया ने ब्रिटिश पार्लेमेंटरी सिस्टम अडेप्ट किया और उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टन चीज है, शैडो कैबिनेट वो हमने छोड़ दी, इसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है और ये लोग हमें पता लगने भी नहीं देते हैं, इसमें होता ही है कि अगर मैं फिनेंस मि लोगों तक पहुचाएगा, और इसी तरीके से हर डिपार्टमेंट में होता है और लोगों के लिए बड़ा बेनिफीशल रहता ही है, क्योंकि छोटे से छोटे काम के लिए हमारे इंडिया में बहुत सारी मिनिस्ट्री इंवाल्व रहती है, तो एक्शूल में किस नेता की क्रिमिनल को तो वोट ना दे, और ऐसा तो होता नहीं कि सारे सारे लाइन से क्रिमिनल ही खड़े हो जाते हैं, हमें बस इतना करना है कि जो भी कैंडिडेट क्रिमिनल है, हमें बस उसे वोट नहीं देना है, भले ही हो हमारी फेवरेट पार्टी का हो, भले ही हो हमारी कास्ट पस एक दो बार हमें ऐसे करना फिर इन लोगों को टिकेटी मिलना बंद हो जाएगा पार्टी उसे जितनी research हम अपना mobile phone खरीदने में करते है उसकी 10% research भी अगर हमें अपने candidate के बारे में कर ली तो एक criminalist जितने भी है पारलेमेंट में नहीं दिखेंगे यह वहीं दिखेंगे